आज हम आपको शिवलिंग की पूजा के दोरान किन विशेश बातों का दोरान ध्यान डखना जाहिए इस बारे में बतानी जा रही है यूँ तो भगवान भोले नाद बहुत ही भूले हैं वो महज एक लोटा पानी एक लोटा जल चड़ाने से भी प्रसन हो जाते हैं जाने अंजाने में हम इसे कुछ लोग ऐसे गलतियां कर देते हैं जो हमें शिवलिंग की पूजा के दोरान नहीं करनी चाहिए तो आए जानते हैं क्या है वो गलतियां क्या है वो चीज़े और क्या है वो बाते जिनका ध्यान हमें शिवलिंग की पूजा के दोरान रखना चाहिए नंबर एक शिवलिंग पर कभी भी तुलसी के पत्ते नहीं चड़ाने चाहिए ना ही घर में रखे शिवलिंग को तुलसी के पौधे के नीचे रखना चाहिए। ये निशेद माना गया है। नमबर दू, वास्तु शास्त्र के अनुसार शिवलिंग से निरंतर उर्जा प्रभावित होती रहती है और इसी उर्जा को शान्थ रखने के लिए शिवलिंग पर निरंतर जलधारा बहती रहने चाहिए। इसी लिए देखा भी गया है कि मंदिरों में शिवलिंग पर हमेशा ही जलधारा बहती रहती है। घर में स्थापित शिवलिंग नर्मदा नदी से निकले पत्थर का बना हो तो बेहद ही शुबकारी और फलदायक होता है। घर में रखे शिवलिंग का आकार हाथ के अंगुठे से ज्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। बड़े आकार का शिवलिंग हमेशा ही मंदिरों में रखा जाना शुब माना चाहता है। हल्दी और कुमकुम से कभी भी शिवलिंग पर तिलक ना करें और ना ही हल्दी और कुमकुम को शिवलिंग पर चड़ाना चाहिए। हिंदु मान्यता के अनुसार इस्तरियां अपने सुहाग की लंबी उम्री की कामना के लिए कुमकुम लगाती हैं। और यहां माहदेव सनहार करता की भूमी का निभाते हैं. इसलिए कभी भी हल्दी या कुमकुम से शिवलिंग की पूजा ना करें। नमर पांच, जहां भी शिवलिंग स्थापित किया जाए या जहां भी शिवलिंग स्थापित हो, वहां पर जूते चपल नहीं होना चाहिए। शिवलिंग के आसपास की जगा और वातावरन सा, सुत्रा और सच होना चाहिए। पूजा की दोरान निशेद माला गया है, जिनका ध्यान रखना बेहद ही जरूरी है। शिवजी की किरपा आप सभी पर बनी रहे। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बता है। हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले। और इस वीडियो को शेयर करें। हमारे चानल को सब्सक्राइब करें।